तो तयार है फ्रेंड हमारे स्नेक्स चार ब्रेट से हमने बनाए हैं तो इसको सोस के साथ भी खाईए देखेंड खुसबू की रसोई में आज फिर से सुआ गाता है आपका आज मैं बहुत ही अच्छी रैस्पी बताने जा रही है आपको ब्रेट का स्नेक्स बनाएंगे तो द चारो तरब के किनारी काट लोंगे कैची से इसको कर लेंगे साइड ऐसे हम सारी ब्रेट के किनारी काट लेंगे अजेदार होने वाली है आप यकीर नहीं कर सकते कि हमने इसे ब्रेट से बनाया होगा तो हमने ब्रेट को काट लिया है करेंगे तोड के डाल देंगे अब करेंगे तकन बंद अभी से पीस लेतें अब हमने mixi बाउल में ये piece लिया था बैटर तयार कर लिया हम डाल देंगे बाउल में transfer कर देंगे इसे तो देखे मैंने transfer कर दिया है अब इसको बहुती क्रिस्पी मज़िदार snacks बनाने के लिए हम याप पर suji add करेंगे ये देखे मैंने आदा कटोरी suji ले लिया है तो हमारा suji add हो जाएगा इसमें अब हम इसको mix करेंगे suji से क्या होगा बहुती अच्छा क्रिस्पी क्रिस्पी बनके तयार होगा हमारा snacks हमारा इसको mix कर लूँगी अब हमारा ये बैटर बनके तयार हो गया है आप चाहें तो यहां पर simple पनी भी ले सकते हैं यहां पर अपना बैटर भर रहे हैं यहां सारा बैटर अब क्या करेंगे हम इसकी कोन बना ले तो कोन हमें simple simple पनी की भी बना सकते हैं बिल्कुस क्या है अब इसमें लगा देंगे हम rubber हम इस कोनी को कैचिस की मदद से काट देंगे यहां पर कड़ाई में मैंने oil डाल के गरम कर लिया है अब हम अपनी snacks बनाने के लिए तयार है तो अब हम क्या करेंगे यह जो मैंने कोन बनाया था इसको हम कट कर लेंगे अपने snacks बनाने के लिए निकाल लेंगे तयार है फ्रेंड हमारे snacks चार प्रेट से हमने बनाये हैं तो इसको सोस के साथ भी खाईए देखिए कितना क्रिस्पी बनके तयार हुआ एकदम सॉप्ट सॉप्ट मूला है तो आप भी बनाये मेरे तरीके से घर पड जटपड बनने वाला इसनेक्स है यह आप जट पड चार ब्रेट से तो आप भी बनाये साम के नास्ते में तो साम को कुछ चटपटा खाने का मनो तो इसनेक्स बनाके खाईए मेरे तरीके से बनाये तो आपको मेरे वीडियो अच्छी लगी हो इसनेक्स की तो चैनल को करतीजिए सब्सक्राइब, लाइक, शेर, कमेंट और मिलते हैं अगरी रेस्पी